हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि g20 की अध्यक्षता 2023 में भारत के पास है। 1 दिसंबर 2022 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक ये अध्यक्षता भारत के पास है। 100 से ज़्यादा मीटिंग्स भारत के अंदर इसकी आयोजित होनी थी, ठीक है। अब 100 से ज़्यादा मीटिंग्स, सारी की सारी जो मीटिंग्स है वो एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कुछ 40 के आसपास मीटिंग्स हैं जो मैंने खोज कर निकाली हैं कि यहाँ से सवाल पेपर में बन सकता है। तो वो कुछ 40-45 मीटिंग्स हैं जो आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे। इस छोटी से वीडियो में आपको वो सारी मीटिंग्स कवर करा दूंगी, इससे बाहर आपका क्वेश्चन g20 से नहीं बनने वाला है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। g20 का जो सिनेरियो वो पूरा आप लोगों को मैं बा-, काफ़ी बार बता चुकी, इससे पहले भी 2-3 वीडियोस हो चुकी है छोटी-छोटी, उसमें मैंने सारी चीज़ें आपको बताई थी। सीधा हम सवालों पे चलते हैं, ठीक है। सो, सबसे पहला सवाल आपका g20 के शेरपा जो है, फर्स्ट शेरपा मीटिंग, मतलब सबसे पहले तो ये याद रखिएगा कि शेरपा जो है वो किन्हें बनाया गया है, तो अमिताभ कांत जी को शेरपा बनाया गया है, ठीक है। अब पूछा ये जा रहा है कि जो फर्स्ट शेरपा मीटिंग हुई थी ये कौन सी जगह पे हुई थी? उदयपुर के अंदर हुई थी, यानी कि राजस्थान के अंदर फर्स्ट शेरपा मीटिंग का आयोजन किया गया था। शेरपा होते हैं जो सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं, देखते हैं, और जो, जो g20 के अंदर जितने भी डेलीगेट्स आने वाले, जितने भी कंट्रीज से नेता आने वाले हैं, तो उनको भी सारी चीज़ों को, उनको welcome किया जाता है, उनको सारा प्रोसेस समझाते हैं, जो भी चीज़ें होने वाली होती, मतलब शेरपा जो है वो इन सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं, ठीक है। पहली विकास कार्य समूह की जो बैठक है ये कहाँ पर आयोजित की गई? मुंबई के अंदर। First developed working group meeting हुई थी जो कि मुंबई के अंदर आयोजित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है first finance and central bank representative meeting, ये कहाँ पे होती है? बेंगलुरु के अंदर। Finance and central bank representative meeting हुई थी जो कि बेंगलुरु के अंदर आयोजित की गई थी। उसके बाद है फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप मीटिंग, ये भी बेंगलुरु के अंदर हुई थी। तो या कि एक तो फाइनेंस एंड सेंट्रल बैंक की, दूसरा फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप की, जहां पे फ्रेमवर्क बनाया गया था। ये दोनों मीटिंग याद रखिएगा बेंगलुरु के अंदर आयोजित की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है first meeting of the global partnership for financial inclusion, जो global partnership for financial inclusion को लेकर मीटिंग होती है, ये कौन सी जगह पे हुई थी? कोलकाता के अंदर इसका आयोजन किया गया था, ठीक है, कोलकाता में, ठीक है। First infrastructure working group meeting, जो पहली इंफ्रास्ट्रक्चर वर्किंग ग्रुप मीटिंग होती है ये पुणे के अंदर आयोजित की गई थी।
Next, health working group meeting, health को लेकर के जो मीटिंग होती है ये कहाँ पे? तिरुवनंतपुरम जो केरला की कैपिटल है, यहाँ पर इसका आयोजन किया गया। First employment working group meeting ये होती है जोधपुर यानी कि राजस्थान के अंदर। Employment working group meeting Jodhpur के अंदर इसका आयोजन किया गया। अब देखो, इनको याद करने के लिए कोई ट्रिक्स का यूज मत करना, ट्रिक्स से आप कुछ कुछ तो याद कर सकते हो। 40 मीटिंग्स के ट्रिक्स अगर आप याद करोगे तो डेफिनेटली आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। सब मिलती जुलती हैं तो बेटर है एक काम करना, एक दिन में 5 याद कर लेना, एक दिन में 5 याद कर लेना। आपको 40 याद करनी है तो कितना टाइम लगेगा आपको, है ना, कितना टाइम लगेगा? बस एक हफ्ता मुश्किल से लगेगा। अगर पाँच छः पाँच छः डेली आप याद करोगे तो हफ्ते 10 दिन में सारी जो मीटिंग्स है वो कवर हो जाएंगी आपकी। मैक्सिमम 8 दिन लगेंगे अगर आप एकदम फिक्स बनाते हो कि 5 दिन, मुझे एक दिन में 5 मीटिंग्स याद करनी, घूमते फिरते कर लेना, बट ट्रिक्स का यूज़ मत करना, मैं यही आप लोगों को सजेस्ट करूंगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, first education working group meeting जो है ये कहाँ पर हुई थी? चेन्नई के अंदर। ये एजुकेशन वर्किंग ग्रुप मीटिंग थी, ठीक है। First sustainable finance working group की मीटिंग ये गुवाहाटी असम के अंदर आयोजित हुई थी। उसके बाद आती है first energy transition working group meeting, इसका आयोजन बेंगलुरु के अंदर किया गया था। First tourism working group meeting ये होती है रन ऑफ कच्छ यानी गुजरात के अंदर इसका आयोजन किया गया। ये टूरिज्म को लेकर थी। बेंगलुरु में ये हुई ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप को लेकर के थी, ठीक है। बेंगलुरु बेंगलुरु वाली एक साथ लिख लेना और उनको एक साथ याद कर लो बेंगलुरु में कौन कौन सी हुई थी। नेक्स्ट है first meeting of anti corruption working group, ये गुरुग्राम हरियाणा के अंदर हुई थी भ्रष्टाचार को लेकर के, ठीक है। First trade and investment working group meeting, इसका आयोजन किया गया था मुंबई के अंदर। उसके बाद आता है first trade and investment working group, ये कहाँ होती है? मुंबई के अंदर होती है। First chief science adviser round table meeting Ramnagar के अंदर इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। First disaster management working group meeting, किस चीज को लेकर? डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर के जो मीटिंग का आयोजन होता है that is in Gandhinagar Gujarat के अंदर, ठीक है। G20 फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग ये कहाँ होती है? नई दिल्ली के अंदर इसका आयोजन किया गया।
उसके बाद आते हैं development ministers meeting. Development ministers की जो मीटिंग है ये हुई थी वाराणसी के अंदर। टूरिज्म मिनिस्टर्स मीटिंग का आयोजन किया गया था गोवा के अंदर। नेक्स्ट, एजुकेशन मिनिस्टर्स मीटिंग जो है ये पुणे के अंदर होती है। नेक्स्ट है रिसर्च मिनिस्टर्स मीटिंग, इसका आयोजन मुंबई के अंदर किया गया, रिसर्च मिनिस्टर्स मीटिंग, ठीक है। Crime and security, crime and security in the era of NFTs, AI and metaverse, इसकी मीटिंग कहाँ? गुरुग्राम में हुई। यानी कि एनएफटीज एंड एआई और मेटावर्स के युग में अपराध और सुरक्षा को लेकर चर्चा की गई, गुरुग्राम के अंदर इसका आयोजन किया गया। Meeting of labour and employment ministers, ये कहाँ होती है? इंदौर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनर्जी मिनिस्टर्स मीटिंग, इसका भी आयोजन हुआ कहाँ पे? गोवा के अंदर। Environment and climate sustainability ministers meeting, ये चेन्नई के अंदर आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है ministerial meeting on women employment Gandhinagar, कहाँ होती है? गांधीनगर। वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर के जो मीटिंग का आयोजन किया गया था गांधीनगर गुजरात के अंदर इसका आयोजन किया जाता है। उसके बाद है anti corruption ministers meeting. Anti corruption, देखो एक करप्शन को लेके जो मीटिंग हुई थी ये गुरुग्राम के अंदर आयोजित की गई थी, लेकिन मंत्रियों की बात करेंगे, भ्रष्टाचार विरोधी मंत्रियों को लेकर के मीटिंग होती है, इसका आयोजन कहाँ हुआ था? कोलकाता के अंदर हुआ था। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों अलग-अलग हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और वुमेन एम्पावरमेंट को लेके ये कहाँ होती है? गांधीनगर के अंदर। उसके बाद है fourth tourism working group meeting, ये फोर्थ टूरिज्म को लेके मीटिंग होती है जो कि कहाँ पे की गई? गोवा के अंदर इसका आयोजन किया गया। इसी तरह से फोर्थ एजुकेशन वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग है ये पुणे के अंदर आयोजित की गई, इसमें एजुकेशन के ऊपर जो है चर्चा की गई थी। तो फोर्थ एजुकेशन वर्किंग ग्रुप की मीटिंग का आयोजन ये कहाँ किया जाता है? पुणे यानी महाराष्ट्र के अंदर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth employment working group meeting, ये एम्प्लॉयमेंट वर्किंग को लेकर के थी, इंदौर के अंदर इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है fourth energy transition working group meeting, energy transition working group meeting, इसका आयोजन गोवा के अंदर किया गया था। ऊर्जा परिवर्तन कार्य समूह की बैठक गोवा के अंदर आयोजित की गई थी।
Question number four, sorry fourth digital, question number बोलने की आदत है, fourth digital economy working group meeting जो है इसका भी आयोजन बेंगलुरु के अंदर किया जाता है। ये डिजिटल इकोनॉमी के ऊपर थी वर्किंग ग्रुप मीटिंग, कहाँ हुई? बेंगलुरु के अंदर। अब हमने देखा कि ज़्यादातर जो मीटिंग्स है ना वो कुछ चुनिंदा शहरों के अंदर है, तो हमें उनसे उनकी लिस्ट बना लेना, एक तरफ लिख लेना, जैसे बेंगलुरु लिख लिया, गांधीनगर लिख लिया, गोवा हो गया, मुंबई हो गया, है ना। तो ये आप एक जगह पे लिख लेना और इन्हीं शहरों में, चार पांच शहरों में सबसे ज़्यादा मीटिंग्स हुई है। अब बेंगलुरु लिख के इसके जितनी भी मीटिंग्स हुई है ये सारी मीटिंग्स एक लाइन से लिख लेना, आपको एक ही जगह पे याद। फिर ऐसे करके आप डेली एक शहर की मीटिंग्स याद कर लोगे, एक हफ्ते में इतना अच्छा तैयार हो जाएगा, आपको ना किसी ट्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी और एग्ज़ाम से पहले आपका बहुत अच्छे से कवर भी हो जाएगा, ठीक है ना। चलो तो उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखिए, fourth health working group meeting, इसका आयोजन किया गया गांधीनगर के अंदर। ये किस चीज़ को लेकर के थी? हेल्थ के ऊपर फोकस किया गया, हेल्थ के ऊपर फोकस किया गया। Health working group meeting Gandhinagar के अंदर, ये फोर्थ नंबर की मीटिंग थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fourth trade and investment working group, ये की गई जयपुर के अंदर। ये है ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट को लेकर जयपुर में इसका आयोजन किया गया, ठीक है। Digital economy working group ministers meeting का आयोजन बेंगलुरु के अंदर हुआ था। Digital economy working group ministers meeting का आयोजन किया गया बेंगलुरु के अंदर। नेक्स्ट आते हैं health working group ministers meeting, ये कहाँ होती है? गांधीनगर गुजरात के अंदर, ठीक है। Trade and investment ministers meeting का आयोजन जयपुर में किया गया। इसका पीडीएफ जो है वो आपको मिल जाएगा, एप्लीकेशन से ले लीजिएगा, एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है और आप मेरे टेलीग्राम से भी ले सकते हैं, वहां पर भी मिल जाएगा, मेरे नाम से ही है। उसके बाद आते हैं कल्चर मिनिस्टर्स मीटिंग, कल्चर के ऊपर फोकस किया गया और ये जो मीटिंग है इसका आयोजन किया जाता है वाराणसी के अंदर, ठीक है। G20 summit, अभी देखो नौ और दस सितंबर को इसका जो आयोजन है ये दिल्ली के अंदर किया जा रहा है। इसके ऊपर एक छोटा सा सेशन जो है वो मैंने कल परसों किया था, उस वीडियो को इसी चैनल पर वीडियो सेक्शन में जब आप जाके, अच्छा एक काम करती हूँ मैं, लिंक जो है वो इसका इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगी। तो दिल्ली समिट के बारे में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने उसमें डाली हुई है, छः सात मिनट की वीडियो है। दिल्ली के अंदर नौ और दस को जो इसकी समिट होने जा रही है वो सारी की सारी समिट्स और पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने उसके अंदर डाली है। तो उस वाली वीडियो को एक बार इसे ज़रूर देख लीजिएगा गाइस, वो आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि दिल्ली के अंदर g20 की जो मीटिंग हो रही है 9-10 सितंबर को, ये ऐतिहासिक मीटिंग बताई जा रही है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से सवाल बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो वो छोटी सी वीडियो का लिंक डलवा दूंगी, इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और मुझे कमेंट सेक्शन में टॉपिक्स भी सजेस्ट कीजिएगा कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहते हो। मैंने काफ़ी सारे टॉपिक्स जो हैं वो आप लोगों को कवर करा दिए हैं। अब नेक्स्ट वाला जो टॉपिक है ये कमेंट सेक्शन में लिखिएगा तो मैं देखती हूँ उनमें से कौन सा टॉपिक करवाना है, ठीक है। चलो, जितने भी स्टूडेंट्स नए जुड़े हैं आज प्लेटफॉर्म पे तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे सो that कि मेरी आगे आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, have a good day, take care and bye bye.